जय श्री कृष्णा फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करेंगे कल के लिए बेहतरीन स्टॉक की, साथ में निफ्टी, banknifty और मिड कैप के ऊपर कल क्या हो सकता है उसके बारे में। चलिए वीडियो शुरू करते हैं। सबसे पहले बात करते हैं बेहतरीन स्टॉक की। जो बेहतरीन स्टॉक है उसका नाम है आईटीडी। इसके ऊपर कल क्या हो सकता है? ऑलरेडी फ्राइडे के दिन मैंने आप लोगों को ये स्टॉक दिया था, जब पूरा मार्केट रेड में था, फिर भी इस स्टॉक ने क्या ऊपर का एक शानदार मोमेंटम दिया था। उम्मीद करता हूँ आपने ये मोमेंटम पकड़ा होगा, आपने पैसे कमाए होंगे। अगर आप लोगों ने पैसे कमाए हैं, ये मोमेंटम पकड़ा है, तो प्लीज़ कमेंट करके बताइएगा। आपके कमेंट से मुझे मोटिवेशन मिलता है, जिससे और बेहतरीन स्टॉक मैं आप लोगों के लिए ला सकूँ, ऐसे ही बेहतरीन ट्रेड आप लोगों को दे सकूँ जिससे आप लोगों को फ़ायदा हो सके। चलिए अब बात करते हैं कल इसके ऊपर क्या हो सकता है। अगर ये 700 के ऊपर खुलता है तो दोस्तों स्ट्रेंथ को चेक कीजिएगा। स्ट्रेंथ आप लोगों को पता है, मैंने फ्री ऑफ कॉस्ट आप लोगों को सिस्टम दे रखा है, सिस्टम पे जाइएगा। अगर ये 72 से ऊपर शो करता है तो आप यहाँ से ऊपर का ट्रेड ले सकते हैं, बिंदास रहिएगा। कल मैं लाइव रहूँगा, टारगेट क्या होगा मैं आप लोगों को 100% बता दूंगा। अब बात कर लेते हैं डाउन साइड की। डाउन साइड में क्या हो सकता है? अगर ये कल 645 के नीचे खुलता है, कहाँ होता है 645 के नीचे खुलता है, तो आप इसे इंट्राडे के अंदर सेल कर सकते हैं। जो आपका पहला टारगेट रहता है वो रहता है 620 का, 620 का। दोस्तों दोनों साइड के ट्रेड इसके ऊपर बनते हैं, मैंने दोनों साइड के ट्रेड आपको बता दिए, फिर भी कोई दिक्कत होगी तो मैं 100% लाइव आऊँगा, तो आप मेरे से पूछिएगा। मेरी ये कोशिश रहेगी दिल से कि आप लोगों की मदद कर सकूँ। जो सिस्टम दिया है उसके ऊपर आंख बंद करके काम कीजिए। कहीं भी कोई प्रॉब्लम आती है, व्हाट्सअप नंबर आप लोगों को स्क्रीन पे नज़र आ रहे होंगे, उस पर हाई लिख के भेजिएगा। मेरी तरफ से रिप्लाई लेट हो सकता है पर मिलेगा, 100% आपको मिलेगा ही मिलेगा, ये आपके भाई का वादा है। मुझे दोस्तों कुछ भी नहीं चाहिए, जो कुछ है मेरे पास वो सब कुछ फ्री है, आज भी कल भी। जो चीज़ें आपको दे रखी है उसके ऊपर काम कीजिए, प्रॉफिट कमाइए, अपने घर लेके जाइए और खुश रहिए। दुआ देते हैं तो आप लोगों की मर्जी, नहीं देते हैं तो ज़बरदस्ती की दुआ मुझे चाहिए भी नहीं। चलिए अब बात कर लेते हैं निफ्टी के ऊपर कल क्या हो सकता है। आज के लिए दोस्तों एक ही स्टॉक है, दूसरे जितने भी स्टॉक हैं उन सब के ऊपर वैसा मोमेंटम मुझे नज़र नहीं आ रहा है, इसलिए मैं आज स्टॉक आपको एक ही दे रहा हूँ। बेहतरीन जो स्टॉक अगर होंगे तो मैं व्हाट्सअप और टेलीग्राम के ऊपर 100% दे दूंगा। टेलीग्राम और व्हाट्सअप का आईडी इसके ऊपर हाई करके लिखिएगा, जिससे आप हमारे Telegram Channel और WhatsApp Group से जुड़ सकें, जहां बेहतरीन से बेहतरीन चीज़ें आप लोगों को फ्री ऑफ कॉस्ट मिलती है वो आप लोगों को भी मिल सके, चाहे वो सिस्टम हो चाहे वो स्कैनर हो, वो सब कुछ आप लोगों के लिए है, आज भी कल भी, जब तक मैं इस दुनिया में हूँ तब तक। चलिए अब बात करते हैं निफ्टी के ऊपर। निफ्टी के ऊपर तीन सिनेरियो के ऊपर हम बात करेंगे, गैप अप, गैप डाउन और साइडवेज कहाँ से कहाँ तक है। पहले बात कर लेते हैं गैप अप की। कल अगर निफ्टी गैप अप होता है तो मुझे कितना गैप अप चाहिए? मुझे जो निफ्टी गैप अप चाहिए वो कम से कम चाहिए 25,255। यहाँ पे जो आपको रेड कलर की लाइन दिख रही है, जब तक निफ्टी इसके ऊपर नहीं खुलेगा मैं ऊपर का ट्रेड नहीं लूँगा, क्योंकि निफ्टी को अगर ऊपर जाना है तो इसके ऊपर गैप अप होना पड़ेगा, साथ में यहाँ पे स्ट्रेंथ शो करनी पड़ेगी हमारे सिस्टम के ऊपर। इसके ऊपर अगर खुल जाता है और टिक जाता है तो फिर हमारा जो टारगेट रहता है वो रहता है पच्चीस हज़ार चार सौ पचास का, twenty five thousand four fifty का। ये हमारा फर्स्ट टारगेट रहेगा। 200 पॉइंट का ऊपर का टारगेट है, आराम से आप अचीव कर सकते हैं, मगर 255 के ऊपर खुलने पर, 25,255 के ऊपर खुलने पर। अब हम बात कर लेते हैं सर साइडवेज कहाँ से कहाँ तक है। जो साइडवेज का सिनारियो है वो है आपका 24,950 से लेके 25,050 तक। 100 पॉइंट की ये एरिया है, इसके ऊपर ट्रेड मत कीजिएगा। 24,950 से लेके पच्चीस हज़ार जीरो पचास के बीच में, 24,950 से लेके 25,050 के बीच में अगर खुलता है, 100 पॉइंट के इस एरिया के अंदर मार्केट अगर रहता है तो प्लीज़ कुछ काम कर लीजिएगा, ट्रेडिंग तो होती ही रहती है। चलिए अब बात करते हैं सर गैप डाउन की। मुझे गैप डाउन चाहिए, वो चाहिए twenty four thousand eight hundred twenty five के नीचे। कितना? Twenty four thousand eight hundred twenty five के नीचे अगर खुलता है, जो रेड लाइन आपको यहाँ नजर आ रही है, तो मैं नीचे का ट्रेड लूँगा, नहीं तो मैं नीचे का ट्रेड नहीं लूँगा। मैं वेट करूँगा मार्केट को वन साइड होने का। उम्मीद करता हूँ निफ्टी के ऊपर ये तीनों सिनारियो आप लोगों के समझ में आ गए होंगे। फिर भी कोई दिक्कत है कमेंट कीजिएगा, आपका भाई रिप्लाई हंड्रेड परसेंट देगा। चलिए अब बात करते हैं banknifty के ऊपर। banknifty के ऊपर कल क्या हो सकता है, पहले बात कर लेते हैं गैप अप की। गैप अप मुझे जो चाहिए वो चाहिए 51,780 के ऊपर। यहाँ पे जो आपको ये ग्रीन लाइन नज़र आ रही है, अगर इसके ऊपर banknifty खुल जाता है 51,780 के ऊपर अगर खुल जाता है तो मैं ऊपर का ट्रेड लूँगा, नहीं तो मैं ट्रेड नहीं लूँगा। इसके ऊपर खुलता है तो ऊपर का ऑलमोस्ट 200 पॉइंट का एक स्कैल्पिंग बनता है और 52,000 के ऊपर टिक जाता है। 52,000 अगर ऊपर टिक जाता है तो फिर मैं बड़ा ट्रेड भी लूँगा, जिसका टारगेट रहता है आपका 52,300 का, 300 पॉइंट का और बड़ा टारगेट मिलता है। उसके बाद जो मंथली लेवल है वो आपका है 52,500 का। मगर उन सब के लिए क्या ज़रूरी है, इसको 51,780 के ऊपर खुलना पड़ेगा और यहाँ पे टिकना पड़ेगा। ये सिनारियो था banknifty का गैप अप होने पर। अब हम बात करते हैं सर साइडवेज कहाँ से कहाँ तक है। जो साइडवेज का सिनारियो है वो है 51,350 से लेके 51,550 के बीच में। 200 पॉइंट की ये रेंज है, इसके बीच में अगर खुलेगा तो मैं कुछ नहीं करूँगा। मैं रिपीट कर देता हूँ, 51,350 से लेके 51,550 के बीच में ये है साइडवेज का इलाका, यहाँ पे कुछ भी नहीं करना है। अब बात करते हैं गैप डाउन की। गैप डाउन चाहिए मुझे 51,250 के नीचे, 51,250 के नीचे खुलता है, मगर पहले मैं करूँगा स्कैल्पिंग। 250 पॉइंट का यहाँ स्कैल्पिंग बनता है 51,000 तक। 51,000 के नीचे जब ये ट्रेड करने लग जाता है तो ट्रेड बनता है। पहले स्कैल्पिंग बनती है, मैं फिर रिपीट कर दूँ, वो बनती है 51,250 से लेके 51,000 तक। 250 पॉइंट की ये मूवमेंट है।
यहाँ पे स्कैल्पिंग कीजिएगा और जो आपका बड़ा ट्रेड बनता है वो बनता है फिफ्टी थाउजेंड के नीचे। फिफ्टी थाउजेंड के नीचे अगर ये ट्रेड करने लग जाएगा तो गई भैंस पानी में, मगर हाल फिलहाल मुझे इतनी बड़ी गिरावट की आशा लग नहीं रही है। चलिए अब बात करते हैं last but not least mid cap के ऊपर कल क्या हो सकता है। पहले हम बात करते हैं गैप अप की। गैप अप मुझे कितना चाहिए? मुझे जो गैप अप चाहिए वो चाहिए कम से कम तेरह हज़ार के ऊपर, ऑलमोस्ट 200 पॉइंट गैप अप चाहिए मुझे मिड कैप निफ्टी। अगर मिड कैप 200 पॉइंट गैप अप होता है तभी मेरे काम का है, नहीं तो मैं इसके ऊपर ट्रेड तब तक नहीं लूँगा जब तक मेरा सिस्टम मुझे hundred percent, hundred percent support ना करे। मान लीजिए गैप अप नहीं हुआ तो मुझे क्या चाहिए? मुझे चाहिए सिस्टम हंड्रेड परसेंट मुझे सपोर्ट करे। अगर सिस्टम मुझे हंड्रेड परसेंट सपोर्ट करेगा तो मैं ऊपर का ट्रेड लूँगा, नहीं तो मैं इग्नोर करूँगा। तेरह हज़ार से ऊपर नहीं तो मैं ट्रेड नहीं लूँगा। अब बात कर लेते हैं सर साइडवेज कहाँ से कहाँ तक है। साइडवेज का जो सिनारियो बनता है वो आपका बनता है हज़ार सात सौ सतहत्तर, ट्वेल्व थाउजेंड सेवन एटी से लेके ट्वेल्व थाउजेंड एट फिफ्टी के बीच में, ट्वेल्व थाउजेंड सेवन एटी से लेके ट्वेल्व थाउजेंड एट फिफ्टी के बीच में अगर खुलेगा तो ये जो एरिया है ये क्या है, नो ट्रेडिंग जोन है या फिर साइडवेज का इलाका है। अब बात है गैप डाउन की, जो गैप डाउन है वो है ट्वेल्व थाउजेंड सेवन हंड्रेड के नीचे। ट्वेल्व थाउजेंड सेवन हंड्रेड के नीचे अगर खुलेगा तो मैं इसके ऊपर ट्रेड लूँगा, नहीं तो ट्रेड में नहीं लूँगा। उम्मीद करता हूँ ये लेवल आप लोगों के काम आ रहे होंगे। उम्मीद करता हूँ आप लेवल को लेवल ट्रेड कर रहे होंगे। फिर भी कोई प्रॉब्लम है व्हाट्सअप कीजिएगा, मेरी तरफ से रिप्लाई मिलेगा, ये मेरा वादा है। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए अपने भाई को इजाज़त दीजिए। अगर आप लोग यहाँ तक रुके हैं तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, व्हाट्सअप करना मत भूलिएगा, जिससे आप लोगों की मैं हेल्प कर सकूँ और बेहतरीन लेवल दे सकूँ और बेहतरीन सिस्टम आप लोगों को फ्री में गिफ्ट कर सकूँ। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक जय हिंद, जय भारत, जय श्री कृष्णा।